नमस्कार दोस्तों, Dadhimati Sanskrit Education में आपका स्वागत है। और आज हम संस्कृत के एक विषय वाच्य परिवर्तन को लेकर के उपस्थित हुए हैं। आज हम वाच्य पे विस्तृत चर्चा करें और इसको अलग-अलग तरीके से समझने का प्रयास करें और हम इस पे विस्तृत चर्चा करें। उससे पहले आप सभी दोस्तों से एक निवेदन है कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और इसे सब्सक्राइब को ज़रूर करें, जिससे हमारे जो आने वाले जो वीडियोज़ हैं वो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। और सब्सक्राइब करें, इसके बाद आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। आइए दोस्तों, बिना समय गवाए हुए हम आज के इस विषय पर विस्तृत चर्चा करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप इस स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, वाच्य परिवर्तनम। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कक्षा दस के विषय में चार नंबर का माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में वाच्य परिवर्तन आएगा। और यदि हम किसी भी जो संस्कृत से संबंधित जो कंपटीशन है, चाहे वो रीट हो या सीटेट हो या फिर कोई भी एमपी टेट हो, सब में वाच्य परिवर्तन से संबंधित एक दो एक दो प्रश्न जरूर आते हैं। तो यानी कि ये भी जो विषय है ये सब के लिए कारगर सिद्ध होने वाला है। निश्चित रहिए, हम इसके बारे में विस्तृत चर्चा करें। आइए दोस्तों, देखिए वाच्य परिवर्तन। सबसे पहले तो यह है कि वाच्य कहते किसे हैं। कथनम इति वाच्य, कहने का मतलब ये हुआ कि जो कथन है, ये जो कहने का जो भाव है, इस कहने के भाव को ही हम वाच्य कहते हैं। वाच्य का सीधा सा अर्थ यह है कि भाषा को अपने ढंग से प्रकट करना, अपनी अपने ढंग से किसी चीज़ को कहना। अब हम किसी भी बात को अलग-अलग और भिन्न-भिन्न तरीके से कह सकते हैं, उसे हम कहते हैं वाच्य। वाच्य जो है तीन प्रकार के हो सक होते हैं। संस्कृत में वाच्य तीन प्रकार के होते हैं और इसको हम अलग-अलग तरीके से अभी समझेंगे, लेकिन उससे पहले वाच्य जो है तीन प्रकार के होंगे। पहला होगा कर्तृवाच्य, और उसके बाद होगा कर्मवाच्य और फिर होगा भाववाच्य। तो इस तरीके से ये तीन प्रकार के वाच्य होंगे, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। अब संस्कृत में वाच्य परिवर्तन के लिए जो है हम इसको इस तरीके से समझें कि वाच्य परिवर्तन करे कैसे। कर्तृवाच्य को कर्मवाच्य में, कर्मवाच्य को कर्तृवाच्य में और कर्तृवाच्य को भाववाच्य में और भाववाच्य को कर्तृवाच्य में, क्योंकि जो भाववाच्य होता है उसमें कर्म का अभाव होता है, इसलिए कर्तृवाच्य को हम सीधे भाववाच्य में और भाववाच्य को कर्तृवाच्य में। एक बार हमने इससे पहले जो वीडियो जारी किया था उसमें ये कहा था कि जो क्रियाएं होती है वो दो प्रकार की होती है, एक परस्मैपदी और एक आत्मनेपदी। परस्मैपदी और आत्मनेपदी, आत्मनेपदी। तो इस तरीके से ये दो प्रकार की क्रियाएं होती है। यदि हम बात करें कर्तृवाच्य में तो उसमें परस्मैपदी की धातुएं लगेगी और कर्मवाच्य में उसमें आत्मनेपदी की धातुएं लगेगी। यदि हम इस पे चर्चा करें जैसे वाच्य परिवर्तन, तो हमें सबको पता है कि इसमें तीन पुरुष होते हैं। यदि हम क्रिया से संबंधित बात करें तो प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। प्रथम पुरुष में पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द, पुल्लिंग के लिए स, तौ, ते, स्त्रीलिंग के लिए सा, ते, ता। एक वचन के लिए वह, द्विवचन के लिए वह दोनों और बहुवचन के लिए वे सब। तो और क्रिया हमने कल भी देखा था इस इससे पहले वाले वीडियो में कि पठति, पठतः, पठंती, इस तरीके से ये रूप बनेंगे। मध्यम पुरुष में त्वम, युवाम, यूयम, त्वम, युवाम, यूयम, तुम, तुम दोनों और तुम सब। उत्तम पुरुष में अहम, आवाम, वयम। अहम यानी मैं, आवाम यानी हम दोनों और वयम यानी हम सब। तो हमें एक तो एक तो हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि से और सा यानी कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के लिए जो वह वह दोनों वह सब ये प्रथम पुरुष में रूप चलते हैं और त्वम वाले मध्यम पुरुष में चलेंगे।
त्वम युवाम यूयम, त्वम ये प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष का एक वचन, युवाम मध्यम पुरुष का द्विवचन, यूयम मध्यम पुरुष का बहुवचन। इसी तरीके से उत्तम पुरुष अहम आवाम वयम, अहम उत्तम पुरुष का एक वचन, आवाम उत्तम पुरुष का द्विवचन, वयम उत्तम पुरुष का बहुवचन। तो इस तरीके से हमें ये चीज़ विशेष ध्यान रखनी है कि कौन सा शब्द जो है वो कौन से पुरुष के अंतर्गत आएगा। तो दोस्तों अब हम इस बारे में और विस्तृत चर्चा करें कि किस तरीके से जो है इसको हम थोड़ा अलग विस्तृत तरीके से समझने का प्रयास कर सकते हैं। तो हमें सबसे पहले प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष और से तौ ते सा ते ता त्वम युवाम यूयम अहम आवाम वयम, हमें ये अच्छे तरीके से ध्यान रखना है कि कौन सा पुरुष जो है कौन से वचन के अंतर्गत आएगा। आइए हम इसके बारे में और थोड़ी विस्तृत चर्चा करें। कर्तृवाच्य, आप देख रहे हैं कि कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य, ये तीन वाच्य के प्रकार होते हैं। कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। जो कहने का भाव है वो वाच्य है और वाच्य को जो है हम अलग-अलग प्रकार से प्रकट कर सकते हैं। कर्तृवाच्य, इसमें कर्ता प्रधान होता है और कहने का अर्थ ये कि जिस लिंग वचन का कर्ता होता है उसी वचन की क्रिया लगाई जाती है। यानी कि हमें ये पता है कि कौन सा कर्ता जो है, कौन सा सर्वनाम वो कौन से पुरुष का कौन सा वचन है, तो कर्ता जिस पुरुष और वचन का होगा क्रिया भी उसी पुरुष और वचन की होती है। कर्ता में प्रथमा विभक्ति होती है, कर्म में द्वितीय विभक्ति होती है और क्रिया कर्ता के अनुसार परस्मैपदी की लगाई जाती है। यानी कि कर्तृवाच्य के अंतर्गत जो ये हमें याद रखना होगा, कर्तृवाच्य के अंतर्गत जो क्रिया होती है वो परस्मैपदी की होती है। परस्मैपदी यानी कि उसके सीधे से रूप, जैसे पठ धातु के लट लकार के रूप पठती, पठते, पठंती, पठसी, पठते, पठत, पठामी, पठावे, पठामे, इस तरीके से जो क्रियाओं के जो रूप होंगे वो सीधे से लगाए जाएंगे। ये परस्मैपदी की धातु है। कर्ता, कर्म और क्रिया, जैसे राम बाजार जाता है, राम बाजार जाता है। अब इसके अंतर्गत रामः कर्ता में प्रथमा विभक्ति होती है और प्रथमा विभक्ति राम है, रामौ, रामः, इस तरीके से रूप चलते हैं। तो राम एक वचन है तो राम है। बाजार कर्म है, कर्म में द्वितीय विभक्ति होती है तो रामम, रामौ, रामान। ऐसे ही बाजार को आपणम, आपणम गच्छति।
रीता पुष्पम चिनोति, राधा नृत्यम करोति। तो ये हो गए कर्तृवाच्य के वाक्य, यानी कि इनमें कर्ता प्रधान है और इन सभी वाक्यों में जो है कर्ता प्रधान है, इसीलिए कर्तृवाच्य का वाक्य हो गया। और दोस्तों कर्मवाच्य, कर्मवाच्य इसमें कर्म और कर्मवाच्य, कर्मवाच्य इसमें कर्म की प्रधानता होती है, यानी कि कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य बनाते समय कर्ता में तृतीय विभक्ति और कर्म में प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इसमें क्रिया आत्मनेपदे की प्रथम पुरुष एक वचन से लगाई जाती है और फिर कर, कर्म के ऊपर निर्भर करता है कि यदि कर्म कौन से, अधिकतर जो कर्म होते हैं वो नपुंसक लिंग कर्म हो सकते हैं, इसीलिए अधिकतर जो क्रिया लगाई जाती है वो आत्मनेपदे की प्रथम पुरुष की एक वचन लगाई जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसमें केवल प्रथम पुरुष एक वचन की ही क्रिया आती है। यदि कर्म जैसे सजीव कोई सजीव कर्म है और वो यदि मध्यम पुरुष में चला जाए तो मध्यम पुरुष प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष यानी कि फिर उसमें क्रिया जो है वो मध्यम पुरुष की लगाई जाएगी। इसीलिए जैसे सीता पुस्तकम पठति, तो अब ये जो ये कर्तृवाच्य का वाक्य हो गया, सीता पुस्तकम पठति। लेकिन लेकिन यदि हम इसको इस तरीके से देखें तो अभी हम इसका कर्मवाच्य यदि बनाएं तो कर्ता से कर्मवाच्य बनाते समय कर्म जो कर्ता होता है उसमें तृतीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो सीता सीतया, कर्म नपुंसक लिंग है, प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति में उसके समान रूप चलते हैं। पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानि प्रथमा, पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानि द्वितीय। तो पुस्तकम ये द्वितीय विभक्ति हो गई और पठ्यते यह आत्मनेपदी का रूप बन गया। मोहने गृहम गच्छति, तो मोहन मोहन की तृतीय विभक्ति मोहने गृहम गम्यते, इस तरीके से ये रूप बनेंगे। भाववाच्य, दोस्तों जो भाववाच्य है उसमें क्रिया की प्रधानता होती है और अर्थात कर्म का अभाव होता है, कर्म का अभाव होता है, उसमें कर्म नहीं होता। इसलिए कर्म जब नहीं होता उसके अंतर्गत तो केवल वो कर्ता और क्रिया के बीच में ही रहता है, यानी कि उसमें क्रिया प्रदान हो सकती है। इसीलिए कर्मवाच्य से भाववाच्य और भाववाच्य से कर्मवाच्य नहीं बनाया जा सकता। इसीलिए कृतवाच्य से भाववाच्य और भाववाच्य से कृतवाच्य ही बनाया जाता है। कृतवाच्य में भाववाच्य बनाते समय कर्ता में तृतीया और कर्म में आत्मनेपदी की रूप बनाए जाते हैं। जैसे मोहने गच्छति, सीता पठति, इसमें कर्म का अभाव है, इसमें ये कर्म का अभाव हो गया। और सीधा उसको भाववाच्य बनाने के लिए मोहनेन गम्यते, मोहन करता है, इसमें तृतीया विभक्ति लगेगी तो मोहनेन गम्यते आत्मनेपदी के रूप आ जाएगा गम्यते। सीता पठति, सीतया पठ्यते। यानी कि भाव, कहने का भावार्थ यह है कि भाववाच्य में कर्म नहीं होता और तृतीया विभक्ति लगाने के बाद सीधा सा अर्थ ये उसका यह है कि उसके अंतर्गत आत्मनेपदी की विभक्ति लगा दी जाती है। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ कि जो वाच्य परिवर्तन है वो काफ़ी हद तक आपको समझ में आए होंगे और आप इसमें जो है नीचे कमेंट करके ज़रूर सूचना दें और अपनी राय ज़रूर कमेंट में लिखें। धन्यवाद। शुभ रात्रि।